नमस्कार, मैं तरिशा स्वागत करती हूँ आपका NBC24 में आर्यन खान को NCB के ओफिस मिलने पहुंची सारुक खान की मैनेजर पूजा ददलानी सारुक खान और गौरी खान के बेटे आर्यन खान को हाल ही में ड्रक्स केस में पुलिस ने गिरफतार किया बॉलिवड एक्टर सारुक खान की बेटे आर्यन खान को गुरुवार यानी साट अक्टूबर तक नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की हिरासत में भेज दिया गया है वहीं अब एक्टर की मैनेजर पूजा ददलानी को स्टार कित से मिलने एजेंसी के हेटक्वार्टर में पहुंचते हुए देखा गया है कार की तरफ वापस जाते समय पूजा ने एजेंसी हेटक्वार्टर के बाहर तैनाथ मीडिया को संभूत्त नहीं किया इसके तुरंत बाद NCB के अधिकारियों को कुरूज शिप रेव पार्टी के हाल ही में ग्रफतार किये गए इवेंट और्गिनाइजर्ज को गरिस्कॉट करते हुए देखा गया इन आरोपियों को मेडिकल टेस्ट के लिए ले जाया जा रहा था इस बीच मंगलवार रात को नार्कोटिक्स एजेंसी ने एक और व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया मुंबई पुलिस ड्रक्स केस के मामले में पूरे मुंबई में छापे मारी कर रही है दूसरी ओर सारुक के फ्रेंस उनके कठिन समय में उनकी फैमिली के सपोर्ट में सामने आया है जहां एक तरफ आर्यन और उनके पिता सारुक को बुरी तरह ट्रोल किया जा रहा है वहीं दूसरी तरफ कहीं फैंस और सलेक्स ऐसे भी हैं जो किंग खान के बचाओं में आगया है वहीं सिंगर मिका सिंग ने NCB की चुटकी लेते हुए सारुक को आर्यन को अपने सपोर्ट दिया है मिका सिंग ने आर्यन को गिरफतारी के बाद अपने सोसल मीडिया अकाउंट में कार्डियला दो इंप्रेस क्रूस की एक तस्वीर सेयर की इसके साथ सिंगर ने लिखा वा कार्डियला क्रूस कितनी खुबसुरत है कास मैं भी यहां जा सकता मैंने सुना है वहां बहुत से लोग थे लेकिन मुझे आर्यन खान के अलावा यहां कोई नज़र नहीं आया इतने बड़े क्रूस में सिर्फ आर्यन ही घूम रहा था क्या हद है वही सोसल मीडिया पर हैस्टाइब ट्रेंड करने के बाद सारुक के कुछ और फैंस उनके बंगले मननत के बाहर देखे गए लोग वहां भी स्टैंड विथ आर्यन खान लिखे हुए बैनर लिए खड़े है सोसल मीडिया में भी यह खूब ट्रेंड कर रहा है मननत के बाहर लगी एक होर्डिंग पर लिखा था इस दुनिया के बहर पोने में बसे आपके फैंस आपके बेहद और बिना किसी सर्थ के प्यार करते हैं इस मुस्किल वक्त में हम आपके साथ हैं किंग ख्याल रखना मिका सिंग से पहले भी कई फैंस ने NCB पर आरेन खान को टार्गेट करने का आरूप लगाया है इन आरोकों पर NCB के डायेक्टर समीर वान खेरे ने टाइमस आफ इंडिया से कहा हम किसी को टार्गेट नहीं कर रहे हमारे पास उसके खिलाफ कुछ नहीं है हमने पिछले कई दिनों में 300 से ज़्यादा लोगों को गिरफतार किया है जिनमें महज 5 से 6 बड़े नाम है लेकिन मीडिया द्वारा सिर्फ आरियन को हाइलाइट किया जा रहा है मीडिया तभी दिल्चस्पी लेती है जब केस में कोई बड़ा नाम सामिलो बॉलिवुड सेलेप्स सोसल मीडिया पर लगाता है आरियन को सपोर्ट कर रहा है रित्तिक रोशन की एक्स वाइब सुजैन खान ने भी आरियन के लिए इस घटना पर दुख जताया है और इससे दुर्भाग पूर्ण बताया है वहीं हंसल मैता ने भी इसे अनफेर कहा है कई अन्य स्टार्स और नेता सोसल मीडिया पर सारुक खान को सपोर्ट करते नजर आ रहे है रिपोर्टर्स के अनुसार सारुक से उनके घर पर मिलने के लिए लगातार कोई ना कोई सलेप्स पहुची रहा है गौरी की करीबी दोस्त महीप कपूर, नीलम कोठारी और सीमा खान भी सोंबार कोंच से मिलने के लिए उनके घर पहुची थी जैसा कि आप देख रहे है, मीका सिंग के साथ साथ पूजा भटर हंसल मैता जैसे कई बड़े सलेप्स सारुक खान के सपोर्ट में है इसी तरह की बड़ी खबरों के लिए देखते रहें NBC24